हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? चलिए आज से हम स्टार्ट करेंगे लेबर लॉ वन का यूनिट नंबर वन। मैं हूँ दीप्तांशु ग्राहम, ठीक है। मैं आपको labour law one unit number one यानी Trade Union Act हम स्टार्ट करने वाले हैं आज से। तो उसका सिलेबस देख लेते हैं पहले। ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये LLB third sem three years course वालों के लिए है, जो R T M N U university के लिए है। लेकिन अगर ये Trade Union के बारे में आपको पढ़ना है तो ये वीडियो सूटेबल है सारे स्टूडेंट्स के लिए। यूनिट वन के जो कंटेंट्स है वो मैंने यहाँ पे दे दिए हैं। आप लोग यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, आप लोग को तो मालूम ही होगा, ठीक है। तो ये कंटेंट हम पूरा कवर करने वाले हैं धीरे धीरे। आज हम जो पढ़ेंगे वो टॉपिक है Trade Union का डेफिनेशन और Trade Union का ऑब्जेक्टिव क्या था। फिर आगे आगे हम धीरे धीरे बाकी टॉपिक्स कवर करते हुए चलेंगे। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखिए, Trade Union मतलब समझने के पहले पहले अपन समझते हैं टर्म यूनियन का मतलब क्या होता है। यूनियन क्या होता है? यूनियन यानी यूनियन इज एसोसिएशन, लोगों का संगठन, form by people, association form by people. तो यूनियन का मतलब क्या हो गया? It is an association form by people, ठीक है। अब कोई भी लोग अपना एसोसिएशन क्यों बनाते हैं? Obviously to save common interest, ठीक है। कोई भी लोग अपना <clears throat> एसोसिएशन क्यों बनाएँगे? To safeguard their common interest. अब ये जो यूनियन है ये वर्कमैन का भी बन सकता है और एम्प्लॉयर का भी बन सकता है। वर्कमैन अपने इंटरेस्ट सेफगार्ड करने के लिए कैसे यूनियन बना सकते हैं, उनके क्या सेव कॉमन इंटरेस्ट रहता होगा? जैसे वो चाहते हैं कि उनको प्रॉपर सैलरी मिले, वो चाहते हैं कि उनको प्रॉपर वर्किंग कंडीशन मिले, वो चाहते हैं कि उनको time to time proper ways में काम कराया जाए, एक्सेसिव वर्क ना कराया जाए, टाइम टू टाइम उनको हॉलीडेज मिले। तो वो कॉमन इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए एसोसिएशन बन सकता है वर्कर्स का। एम्प्लॉयर्स भी अपने यूनियंस बना सकते हैं। वो चाहते उनका कॉमन इंटरेस्ट क्या होता होगा? ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी हो, इंडस्ट्री में हार्मनी बन के रहे, स्ट्राइक्स ना हो, बेवजह स्ट्राइक्स ना हो, लॉकआउट्स ना हो। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो वर्कमैन ने और एम्प्लॉयर्स ने, वर्कमैन भी अपना यूनियन बना सकते हैं, एम्प्लॉयर भी अपना यूनियन बना सकते हैं। अब इनको Trade Union क्यों बोला कि भाई फैक्ट्री में जो प्रोडक्शन होता है तो प्रोडक्शन होने के दो मेजर पार्ट होते हैं, एक होता है एम्प्लॉयर, दूसरा होता है वर्कमैन। तो ये दोनों जब अपने अपने यूनियंस बनाते हैं तो Trade Union बोला जाता है। हालांकि जनरली Trade Union वर्कर्स बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी एम्प्लॉयर्स भी अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए यूनियन बना सकते हैं, जिनको जनरली एसोसिएशन कहा जाता है। तो लेट्स सी Trade Union का क्या डेफिनेशन कहता है।
So as per Trade Union Act 1926 section 2H में Trade Union का डेफिनेशन दिया है। आप एलएलबी के स्टूडेंट्स हैं तो आपको सेक्शंस का थोड़ा तो नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें, Trade Union यानी क्या, कोई भी कॉम्बिनेशन, चाहे आप टेम्पररी नेचर का बना रहे हैं यूनियन या परमानेंट नेचर का यूनियन बना रहे हैं, कोई भी कॉम्बिनेशन। आपने ये क्यों फॉर्म किया, आपने यूनियन क्यों फॉर्म किया, what is your primary objective, आपका पर्पस क्या है ये यूनियन को फॉर्म करने का। तो वो लिखा है रेगुलेटिंग द रिलेशन। अब ये किसके regulating the relation, between workman and employer, या workman and workman and employers and employers, किसी के भी रिलेशन को, ठीक है, रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। तो देखो मैंने बोला था ना कि Trade Union एम्प्लॉयर्स भी बना सकते हैं, Trade Union एम्प्लॉयज भी बना सकते हैं, वर्कमैन यानी एम्प्लॉयज। तो Trade Union क्यों बना, ठीक है, रेगुलेट करने के लिए। किसके रिलेशन को, वर्कमैन वर्कमैन का, वर्कमैन एम्प्लॉयर्स का या एम्प्लॉयर्स एम्प्लॉयर्स का, ठीक है। ये क्या करेंगे, इंपोज करेंगे, इंपोज करेंगे <clears throat> कुछ रिस्ट्रिक्टिव कंडीशंस, है ना, कुछ रिस्ट्रिक्टिव कंडीशन इंपोज करेंगे on the conduct of any trade. कुछ बिजनेस करते समय, कोई फंक्शन करते समय, ठीक है, कुछ रूल्स बनाया जाएगा जो रिस्ट्रिक्ट करेगा ट्रेड को होने में, बिजनेस करने के तरीके में, एंड इंक्लूड्स, ठीक है, कोई भी फेडरेशन, एनी फेडरेशन, यानी जैसे अब मान के चलिए कि कोई, अ, यूनियन कैसे हो सकती है, Trade Union किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर की यूनियन हो सकती है, ठीक है, जैसे शुगर मिल्स। अब शुगर मिल में क्या हो सकता है, कोई एक या दो जो पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में शुगर मिल है उनका भी यूनियन हो सकता है, या ऐसे सारे शुगर मिल्स जो इंडिया में काम कर रहे हैं उनका भी कॉम्बिनेशन, उन सब का मिलके जो कॉम्बिनेशन होता है, छोटे-छोटे ट्रेड यूनियंस का मिलके जो एक बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन बनता है, उसे फेडरेशन कह सकते हैं। तो includes any federation of two और मोर ट्रेड यूनियंस, तो दो या दो से ज़्यादा Trade Union मिलके भी अपना एक और एक कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, उसे फेडरेशन बोलते हैं, उसे भी Trade Union बोला जाता है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, Trade Union यानी क्या होता है, कोई भी कॉम्बिनेशन टेम्पररी नेचर का हो या परमानेंट नेचर का हो। आपने क्यों फॉर्म किया है, रेगुलेटिंग द रिलेशन। रिलेशंस किसके बीच में रेगुलेट करने के लिए, workman employers, workman workman and employers and employers. आपने कुछ रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया है बिजनेस करते समय, ठीक है, ट्रेड करते समय, और Trade Union में फेडरेशन भी आते हैं जो बनते हैं टू और मोर Trade Union के कॉम्बिनेशन से। तो ये हुआ Trade Union. अब सवाल ये आता है कि Trade Union बने क्यों। देखिए, Trade Union बनने का कुछ ना कुछ तो ऑब्जेक्टिव होगा, तो वो ऑब्जेक्टिव्स क्या है अपन वो देखते हैं।
ठीक है, तो देखिए सबसे पहले इंट्रोडक्शन थोड़ा सा देख लेते हैं कि Trade Union Act बना कब था। तो Trade Union Act आया तो 1926 में, लेकिन ये इन्फोर्स कब हुआ? ये हुआ फर्स्ट जून 1927। ठीक है, ये एक्ट सबको एप्लीकेबल है पूरे भारत में except state of Jammu and Kashmir. ठीक है, Trade Union जनरली क्या होता है, तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है trade union means association of workers. Trade union generally क्या होता है? Association of workers in one or more occupation. Objective क्या है Trade Union का? प्रोटेक्ट करना, ठीक है, और प्रमोट करना वर्कर्स के इंटरेस्ट को। ठीक है, वर्कर के कॉमन इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए Trade Union आया। एक समय था गाइस जब क्या होता था, अब आप एक्ट देखिए 1926 का एक्ट है, यानी उस समय तो ये बातें बड़ी कॉमन थी कि एम्प्लॉयर्स क्या करते थे, एम्प्लॉय को काफी तरीकों से एक्सप्लॉइट करते थे, कम सैलरी देते थे, ज़्यादा काम करा लेते थे, अच्छी वर्किंग कंडीशंस नहीं देते थे, या हो सकता है, ठीक है, उनको सेफ्टी गैजेट्स नहीं देते थे। तो ऐसे बहुत सारे तरीके थे। और ये तो तब की बात है जब जो ज़्यादा पैसे वाला होता था वो गरीबों को या वर्कर्स को आसानी से एक्सप्लॉइट कर लेता था, उनको उनके कॉमन इंटरेस्ट को दबा भी सकता था। ठीक है, लेकिन वर्कर्स को अब ज़रूरत थी अपनी एक यूनियन बनाने की, ताकि वो क्या कर सकें, वो मैनेजमेंट के साथ, एम्प्लॉयर्स के साथ निगोशिएट कर सकें, अपनी राइट्स, अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड कर सकें। आपको पता होना चाहिए वर्कर्स को राइट्स और भी बहुत सारे एक्ट से मिली हुई है। ठीक है, तो ये वर्कर्स को धीरे-धीरे उनमें अवेयरनेस आया और उन्होंने फिर क्या किया, अपने अपने यूनियंस बनाने शुरू हुए और समय आ गया था Trade Union Act बनाने का। ट्रेड यूनियंस, ठीक है, के कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, अपन वो देख लेते हैं। देखिए ऑब्जेक्टिव ऑफ Trade Union, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है गाइस, फाइव मार्क्स के लिए कई बार पूछा जा सकता है, लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए पूछा जा सकता है, अब एट मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। तो Trade Union के कुछ फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है, क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं तो देखिए सबसे पहले, ठीक है, सिंपल, प्रोटेक्ट करना वर्कर्स को, किससे? एम्प्लॉयर से, क्योंकि एम्प्लॉयर उनको एक्सप्लॉइट करते थे। तो फर्स्ट पॉइंट याद रख लीजिएगा, to protect workers against exploitation by employer. Protect करना, वर्कर्स को प्रोटेक्ट करना एम्प्लॉयर के एक्सप्लॉइटेशन से, पहला ऑब्जेक्टिव। दूसरा, रिप्रेजेंट करना, किसको? एम्प्लॉइज की जो कंप्लेंट्स है मैनेजमेंट के खिलाफ, उसको रिप्रेजेंट करना, ठीक है। ग्रीवेंस, ग्रीवेंस यानी क्या होता है? कंप्लेन, ग्रीवेंस यानी कंप्लेन बोल लीजिए, ठीक है, कंप्लेंट्स होता है इसका मतलब। So to represent the grievance of employees on behalf of them to management. Trade union क्या करेगा? एम्प्लॉइज के बिहाफ में एम्प्लॉइज के ग्रीवेंस उनके सामने रखेगा। थर्ड, प्रोटेक्ट राइट्स, ठीक है, किसकी राइट्स को? वर्कर्स की राइट्स को, ठीक है। जो ये राइट्स कहाँ कहाँ से मिला है? एम्प्लॉयमेंट के टर्म्स एंड कंडीशंस में होता है, या लेबर लॉज ने बहुत सारी राइट्स दी हुई है वर्कर्स को। So to protect rights of workers provided by the employment और labour laws. Fourth, to take participation in management, है ना, इतनी स्ट्रांग यूनियन होनी चाहिए एम्प्लॉयज़ की, कि वो लोग क्या करें, पार्टिसिपेट करें कौन सी एक्टिविटी में, डिसीजन मेकिंग एक्टिविटीज में। जो अकेले एम्प्लॉयर्स डिसीजंस मेकिंग एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करके डिसीजंस ले लेते थे, ऐसा ना हो। अब फैक्ट्री में जो मेजर डिसीजंस होंगे उसमें एम्प्लॉय से भी उनके डिसीजंस, उनके सजेशंस मांगे जाएंगे, ठीक है। तो इतना पावरफुल Trade Union हो जाए कि ये पार्टिसिपेट करे मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, ठीक है। फिफ्थ, टेक डिसिप्लिनरी एक्शन। कई बार एम्प्लॉयज़ की भी गलती हो सकती है, वो भी कुछ इनडिसिप्लिनरी एक्शन ले कर सकते हैं, गलतियां कर सकते हैं, मिस्टेक कर सकते हैं, तो उनके अगेंस्ट भी एक्शन होगा। सो Trade Union क्या करेगा, they will take disciplinary action against the workers who commits in indisciplinary action. तो ये हुआ Trade Union का ऑब्जेक्टिव। बेसिकली अगर आप देखें तो Trade Union क्यों फॉर्म हुआ, Trade Union फॉर्म हुआ, ठीक है, वर्कर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रॉम एम्प्लॉयर्स, बराबर है। तो ये हुआ छोटा सा वीडियो आपके सामने रखा है मैंने Trade Union का। अब धीरे-धीरे हम इसके टॉपिक जो यूनिवर्सिटी में क्वेश्चंस पूछते हैं वो सारे टॉपिक्स मैं आपको कवर करते हुए चलूंगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको और भी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलते हुए चले। Thank you guys, keep safe, take care.